कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकॉन का बटन अवश्य दबा दें। नमस्कार दोस्तों, आज 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की 123वीं जयंती देश दुनिया में मनाई जा रही है और ऐसा ही एक आयोजन आईएनए पार्टी ने आज सुभाष जयंती पर राजधानी के प्रेस क्लब में किया। सुभाष चंद्र बोस जी को श्रद्धा सुमन और पुष्पांजलि अर्पित करने के बाद इस कार्यक्रम का आरंभ हुआ। दोस्तों, इंडियन नेशनल नेशनलिस्ट अलायंस पार्टी ने सुभाष चंद्र बोस जी के विचारों पर चलते हुए ही पिछले साल इस पार्टी का गठन किया था। आज इस मौके पर, जयंती के मौके पर पार्टी ने अपना पहला स्थापना दिवस मनाया और सबसे बड़ी बात यह रही कि पार्टी ने नेताजी सुभाष रत्न सम्मान से कुछ कलमकारों को सम्मानित किया। इन सम्मानित होने वाले लोगों के बारे में अगर हम बात करें तो लेखक अनुजधर, कवित्री रूपाश्री शर्मा, सुभाष चंद्र बोस विचार मंच के शक्ति सिंह, लेखिका निर्मला सिंह, पत्रकार वीरेंद्र यादव, पत्रकार संतोषी दास, पत्रकार अतुल तिवारी, आक्रोश, नेताजी मिशन से जुड़े विशाल शर्मा, न्यूज़ एंकर भारत समाचार के राहुल सौमित्र, राजनीतिक विश्लेषज्ञ डॉक्टर रुद्र प्रताप दुबे, पत्रकार भागवत शुक्ला, पत्रकार नकुल वर्मा, पत्रकार आशुतोष ओझा शामिल रहे। और दोस्तों, आपको बड़ी खुशी होगी जानकर के कि National Watch से रंजीव ठाकुर यानी कि मुझे भी नेताजी सुभाष रत्न सम्मान से आज सम्मानित किया गया। तो दोस्तों, भारत जोड़ो नारे के साथ Indian nationalist alliance party mission 2022 के लिए तैयार हो गई है और पार्टी उत्तर प्रदेश की सभी विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ेगी। सुभाष चंद्र बोस जी की आज जयंती पर पहले स्थापना दिवस पर पार्टी के संगठन मंत्री, राष्ट्रीय संगठन मंत्री विनोद प्रजापति ने ये बातें कही हैं। उसके साथ ही आईएनए पार्टी के पहले स्थापना दिवस कार्यक्रम में जो ये कार्यक्रम हुआ, इसको डॉक्टर रुद्र प्रताप दुबे, प्रदेश महासचिव जया सिंह चौहान, अधिवक्ता प्रेम शर्मा और मशहूर न्यूज़ एंकर सौमित्र दुबे ने संबोधित किया। इस संगोष्ठी में नेताजी के जीवन पर, उनके जीवन वृत्तांत पर लोगों ने, वक्ताओं ने अपने अपने विचार यहाँ पर रखे। आयोजनकर्ता आईएनए पार्टी की उत्तर प्रदेश कमेटी से कार्यकारी अध्यक्ष अजय वर्मा, यूपी प्रभारी प्रशांत सिंह, प्रवक्ता पुलकित शुक्ला, सचिव आशीष जायसवाल, सदस्य गिरीश सक्सेना, अभय सिंह तथा सिमरन कौर कार्यक्रम में शामिल रहे। इस मौके पर बड़ी संख्या में जो पूरे प्रदेश से लोग आए थे, उन्होंने पार्टी की सदस्यता भी ग्रहण करी और इस जयंती कार्यक्रम में धन्यवाद ज्ञापन करने के लिए IT and legal company VIP Indian की निदेशिका नलिनी जी मौजूद थीं और वही कार्यक्रम का संचालन मशहूर रेडियो जॉकी शालिनी सिंह ने किया। हमने संग, राष्ट्रीय संगठन मंत्री विनोद प्रजापति से बात करी और उनसे जाना कि किस तरह से सुभाष जी के विचारों को लेकर के पार्टी आगे चलेगी, पार्टी की आगे क्या रूपरेखा है। तो आइए सीधे चलते हैं विनोद प्रजापति जी के पास और जानते हैं किस तरह से आईएनए पार्टी काम करेगी।
अलायंस पार्टी आज अपना पहला स्थापना दिवस मना रही है। पिछले साल तेईस जनवरी को ही पार्टी का गठन हुआ था और पार्टी को चुनाव आयोग से मान्यता जो है वो अक्टूबर में मिल गई है 2019 में। तो इसी मौके पर हमने आज आईएनए पार्टी का स्थापना दिवस एवं नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती मनाई है और इस जयंती के शुभ अवसर पर हम लोगों ने कलमकारों को सम्मान दिया है। सम्मान था नेताजी सुभाष रत्न से उनको सम्मानित किया गया है।
आगे का क्या, पार्टी का आगे का क्या रुख रहेगा, क्योंकि 2022 का चुनाव बिल्कुल पास में है।
जी। जी जी जी।
आप मिशन 2022 की बात कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सर, मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए प्रेस बंधुओं, हम लोग जो है पार्टी जाति तोड़ो भारत जोड़ो मिशन के साथ मिशन 2022 को लेके आगे बढ़ रही है, क्योंकि हमारा ये मानना है कि भारत की अड़सठ प्रतिशत जनता जो है वो गांव में निवास करती है और हमारी पार्टी गांव से चल रही है। तो अभी आज भी कई कार्यक्रम जो हैं हमारे और जिला कमेटियों के थ्रू गांव-गांव में किए जा रहे हैं। तो यहाँ पर प्रदेश कमेटी के द्वारा ये कार्यक्रम आयोजित किया गया है और साथ में जो है जो सम्मान समारोह है वो वीआईपी इंडियंस कंपनी के द्वारा आयोजित कराया गया है।
22 के 22 के चुनाव को लेकर के।
कितने लोगों को सम्मान दिया गया है?
इसमें पंद्रह लोगों को सम्मानित किया गया है जो कि कलमकार हैं, कोई कवयित्री हैं तो कोई जो है पत्रकार हैं। वो राष्ट्रवाद के लिए, देश के लिए और समाज को जगाने के लिए समय-समय पर लिखते रहते हैं।
क्या बाईस
जी, मैं आपको बताना चाहूँगा, जैसे कि कमेटी ने मुझे निर्देश दिया है, क्योंकि अ, हमारे यहाँ पर सभी संगठन का जो कार्यक्रम है उसके तहत निर्देश जारी होता है। उसके तहत हमारे ये हुआ कि हम लोग जो हैं पार्टी गांव से निकलते हुए काम करेगी और काम करते हुए सभी विधानसभा सभी सीटों पर अ, अकेले ही चुनाव लड़ेगी।
कितने साल हो गए आपके पास?
भारत की परिकल्पना नेताजी ने की थी ना, वो किसी और ने की ही नहीं है आज तक।